Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में NXT No Mercy जो कि 30 सितंबर को हुई है उससे अपना रिव्यू पेश करूंगी और उसमें हुए NXT North American Championship के लिए match Dominik Mysterio versus Trick Williams and NXT Women Championship के लिए हुए match Becky Lynch versus Tiffany Stratton के मैच पर अपना रिव्यू पेश करूंगी। तो चलें देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। Dominik Mysterio versus Trick Williams का for the NXT North America Championship के लिए मैच बिगिन होता है जिसमें रेफरी ड्रैगन ली होता है। North American champion Dominik Mysterio entry करता है, then match begin होता है। मैच के स्टार्ट से ही ड्रैगन ली के रेफरी होने पे डोमिनिक मिस्टीरियो अनहैप्पी होता है और बार बार ड्रैगन ली से कॉन्फ्रंट करता है और उसकी डिसरिस्पेक्ट करता है और कहता है कि तुम सही से मेरे पिन के दफ़ा काउंट नहीं कर रहे हो। बट इसके बावजूद डोमिनिक मिस्टीरियो गुड परफॉर्मेंस देता है। और इस मैच के नोटेबल थिंग में ये होता है कि डोमिनिक मिस्टीरियो ट्रिक को सुपर किक अटैम्प्ट करने लगता है, बट ट्रिक साइड पे हो जाता है and super kick by mistake referee Dragon Lee को लग जाती है और ड्रैगन ली टेक डाउन हो जाता है, बट मैच कंटिन्यूस रहता है। एंड जब ट्रिक विलियम्स अपना मूव लगाकर पिन करने लगता है तो न्यू रेफरी आ जाता है, but Dominik Mysterio kick out कर देता है। बट मज़े की बात यह होती है कि सेकंड रेफरी भी हिट हो जाता है and then Dominik Mysterio frog splash attempt करता है, but nobody is home. Then Trick Williams अपना मूव लगाता है एंड then ring side पे जाकर दोनों रेफरीज को उठाता है कि कोई तो उठो, एंड then dragon ली उठ जाता है। एंड जैसे ही ट्रिक विलियम्स रिंग में आता है तो, तो डोमिनिक मिस्टीरियो रेफरी ना होने का फ़ायदा इस तरह उठाता है कि बेल्ट उठाकर ट्रिक विलियम्स को मारने लगता है, बट ट्रिक विलियम्स तब रेफरी को ले आता है एंड डोमिनिक मिस्टीरियो रेफरी ना होने का फ़ायदा उठाकर बेल्ट लेकर आता है और ट्रिक विलियम्स को अटैक करने लगता है, but in the mean time Trick Williams आकर सुपर नी डोमिनिक मिस्टीरियो पे बेल्ट समेत ही अटैम्प्ट कर देता है एंड then करता है पिन एंड ड्रैगन ली आकर काउंट करता है। एंड इस तरह से बेल्ट लगने की वजह से डोमिनिक मिस्टीरियो किक आउट नहीं कर पाता एंड अपनी चैंपियनशिप हार जाता है and Trick Williams new NXT North American champion बन जाता है। बट गाइस ये रिजल्ट बहुत शॉकिंग लगा है, डोमिनिक मिस्टीरियो की बेल्ट इस तरह से जाएगी ये तो नहीं सोचा था, बट ड्रैगन ली बहुत ही बड़ा राइवल बना हुआ था तो शायद वो खुद तो बेल्ट नहीं ले पाया, बट रेफरी बन के डोमिनिक मिस्टीरियो की बेल्ट उसने गवाही दी। तो लेट्स सी कि अब डोमिनिक मिस्टीरियो के साथ क्या होता है, बिकॉज जजमेंट डे में एक टाइटल कम हो गया है। इसके बाद main event of the evening Becky Lynch versus Tiffany Stratton for the NXT women championship in a Extreme Rules match begin होता है, जिसमें बैक स्टेज बेकी लिंच को ट्रॉली में steel chairs, kendo stick and drum लेकर आते दिखाया जाता है। बट फिर बेकी लिंच एंट्री करती है तो एंट्रेंस में उसके पास ये चीज़ें नहीं होती, बट टिफनी स्ट्रेटन के हैंड में स्टील ब्रेसलेट होता है, जिसे देखकर बेकी लिंच वापस जाती है एंड देन वो अपनी ट्रॉली लेकर आती है एंड देन वो स्टील चेयर से टिफनी स्ट्रेटन पर अटैक करती है एंड दोनों फीमेल सुपरस्टार बहुत ही गुड परफॉर्मेंस देती हैं और इतना अच्छा एक्सट्रीम रूल्स मैच हमने इससे पहले नहीं देखा है। दोनों वुमेन्स बहुत टफ होती हैं, बट बेकी लिंच बहुत गुड परफॉर्मेंस देती है, बैक एक्सप्लोडर अटैम्प्ट करती है एंड मिसाइल ड्रॉप किक भी अटैम्प्ट करती है एंड मैच में बेकी लिंच बार्बेड वायर भी यूज़ करती है। बट टिफनी स्ट्रेटन भी बहुत ही ज़्यादा टफ होती है एंड बेकी लिंच का बहुत बुरा हशर करती है और उसके बाजू पर बहुत अटैक करती है। टिफनी स्ट्रेटन रिंग में बहुत सारी स्टील चेयर्स जमा करती है एंड देन बेकी लिंच को उन पर लटा कर खुद ऊपर से मून सॉल्ट अटैम्प्ट करती है, but nobody is home and then Becky Lynch उठकर टिफनी स्ट्रेटन को लगाती है manhandle slam into the steel chairs and करती है pin 1 2 and 3। Becky Lynch retain her title. Becky Lynch retains her title. After the match Becky Lynch Tegan Nox की तरफ देखती है जो कि उसका ये मैच वॉच कर रही होती है और अब बेकी लिंच ने मंडे नाइट रॉ में टीगन नॉक्स के अगेंस्ट मैच करना है। गाइस, एक्सट्रीम रूल मैच में बेकी लिंच बहुत प्यारी लग रही थी और उसने ड्रेसिंग भी बहुत अच्छी की थी। आई थिंक बेकी लिंच का ये रिंग गियर कंफर्म हो जाना चाहिए। आपको क्या लगता है मुझे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे और comment सेक्शन में कीमती राय के साथ जरूर कीजिएगा। तो तब तक stay happy, stay healthy and keep watching my videos. Good bye.